नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे एसएससी के टॉपिक वाइज मार्क्स Distribution के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और हम जानेंगे कि chsl के एग्ज़ाम में, एलडीसी के एग्ज़ाम में, 10+2 लेवल पे जो एसएससी का एग्ज़ाम होता है उसमें जीए के जो टॉपिक होते हैं उसमें किस प्रकार से एसएससी मार्क्स, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट करता है, जिससे आप लोग को ये आइडिया होगा कि कौन से टॉपिक पर कितना ध्यान देना और कहाँ से आप लोग स्टडी करना है, वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा इसे वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कौन सा टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट होता है SSC CHSL के एग्जाम में। तो सबसे पहला जो टॉपिक है हम लोग के पास अभी है इंडियन हिस्ट्री। अब इंडियन हिस्ट्री को दोस्तों देखिए तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है, जिसमें पहला जो होता है मध्य, पहला होता है क्या, प्राचीन भारत होता है, जहां से एक नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एसएससी के एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद होता है मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत मतलब है जो मुस्लिम शासकों का जो आक्रमण था उनसे भी एक नंबर के पूछे जाते हैं। मध्यकालीन भारत है लगभग 712 ईस्वी से लेके अठारह सौ, सत्रह सौ, सत्रह सौ सत्तावन तक होगा मध्यकालीन भारत, ठीक है। लगभग 1000 साल तक है मध्यकालीन भारत चला था। उसके बाद 190 साल तक है, 190 साल से भी ज़्यादा आधुनिक भारत चला था। मतलब हिस्ट्री को तीन पार्ट में बा-, बा-, विभाजित किया गया है। पहला है मध्य, पह-, पहला प्राचीन भारत, दूसरा है मध्यकालीन भारत, तीसरा है आधुनिक भारत। यहाँ से एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। और मैंने इन तीनों टॉपिक पर वीडियो बनाया हुआ है और मैं अभी बताऊंगा कैसे भी आप लोग को स्टडी करना है। अब देखिए वर्ल्ड हिस्ट्री उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो वर्ल्ड हिस्ट्री को चाहे तो आप लोग अभी स्किप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ हो सकता है कि एक नंबर के क्वेश्चन पूछे जाए और बहुत कम चांस है कि पूछे जाएंगे, तो वर्ल्ड हिस्ट्री को आप लोग निकाल दीजिए। अब देखिए आर्ट कल्चर देखिए सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आर्ट कल्चर से मिनिमम मुझे लगता है कि दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे मान लीजिए कला संस्कृति पूछा गया कि कौन सा नृत्य कहाँ से है, या कोई संस्कृति हो गया, चित्रकला हो गया कहाँ से है, या ताजमहल कहाँ पे है, तो ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं आर्ट कल्चर से पूछे जाते हैं। तो यहाँ से दो नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हिस्ट्री से तीन नंबर के। इंडियन पॉलिटिक्स दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मुझे जहाँ तक लगता है कि दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे इंडियन पॉलिटिक्स से। उसके बाद देखिएगा इंडियन ज्योग्राफी, तो इंडियन ज्योग्राफी से एक नंबर के क्वेश्चन बनते हैं, उससे ज़्यादा कोई क्वेश्चन नहीं बनेंगे। तो ज्योग्राफी को चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि बहुत लंबा सिलेबस है ज्योग्राफी का। उसके बाद वर्ल्ड ज्योग्राफी आप बिल्कुल भी नहीं देखिएगा, यहाँ कम चांसेज है कि क्वेश्चन यहाँ बनेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स में देखिए अगर ज्योग्राफी से देखना होगा तो पावर प्लांट देख सकते हैं, या कौन सा जगह कहाँ पे है वो सब आप देख सकते हैं, सिचुएटेड कहाँ पे, मिसलेनियस पार्ट देख लीजिएगा ज्योग्राफी में, तो वहाँ से नंबर आपको मिल जाएगा। पूरा का पूरा डिटेल ज्योग्राफी यहाँ पे नहीं देखना है। उसके बाद इकोनॉमिक्स देखिए, इकोनॉमिक्स भी बहुत दोस्तों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट ईयर के जितने भी एग्जाम हुए हैं वहाँ तीन नंबर के मिनिमम क्वेश्चन पूछे गए हैं मुझे लगता है, बट इस साल दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो इकोनॉमिक्स को भी आपको बहुत अच्छे से देखना है, जिसमें जीडीपी के बारे में आपसे पूछा जाएगा, अभी कैसा इकोनॉमिक्स चल रहा है, सब चीज़ इकोनॉमिक्स से, जैसे पंचवर्षीय योजना भी इकोनॉमिक्स में आ जाएगा, प्लानिंग कमीशन भी आ जाएगा, नीति आयोग भी आ जाएगा, तो नीति आयोग से क्वेश्चन भी बनेगा, तो इकोनॉमिक्स के ही क्वेश्चन होते हैं। तो इकोनॉमिक्स दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे इकोनॉमिक्स से। उसके बाद फिजिक्स उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ एक नंबर के क्वेश्चन पूछ सकते हैं फिजिक्स से, ठीक है ना, बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। केमिस्ट्री आप देखिए, केमिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक से दो नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बट बायो से एक ही नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है बायो से, ठीक है। आगे देखिए कंप्यूटर से दोस्तों दो क्वेश्चन पूछे गए, बट मुझे लगता है कि एक से दो क्वेश्चन के बीच में कंप्यूटर से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए डिस्कवरी और इन्वेंशन, ये फिजिक्स का पार्ट है, अगर पूछा भी जाएगा फिजिक्स में क्वेश्चन तो एक नंबर का यहाँ से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है ना, फिजिक्स से। उसके बाद देखिए साइंस और टेक, साइंस और टेक में जैसे अंतरिक्ष के बारे में निश्चित रूप से एक या दो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक क्वेश्चन तो मिनिमम पूछा जाएगा, बट हो सकता है कि दो क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है साइंस और टेक से। जैसे मार्स के बारे में पूछा गया, गगनयान के बारे में पूछा जाएगा, शुक्रयान के बारे में पूछा जा सकता है, कुछ भी पूछा जा सकता है साइंस और टेक से, बट एक नंबर आप मान के चलिए कि फिक्स है। स्पेस एक्स के बारे में भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो साइंस और टेक अच्छे से देख के जाइए। Award and honours, award and honours से भी दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं मिनिमम, मैंने बोला मिनिमम, तो दो क्वेश्चन आप मान के चलिए कि हो सकता है ऑस्कर से पूछा जाए, हो सकता है कि इंडियन फिल्म अवार्ड से क्वेश्चन पूछा जाए, बट पूछा जा सकता है। बुक ऑथर दोस्तों सभी एग्जाम में पूछा जाता है, बट एसएससी इस पर खासा ध्यान नहीं देते हैं, तो आप इन्हें देख लीजिएगा, बहुत लिमिटेड जो इंपॉर्टेंट बुक होंगे उन्हीं को देख के जाइएगा, क्योंकि एसएससी बुक भी पूछता है तो बहुत ज़्यादा ध्यान इस टॉपिक पे देता नहीं है। इंपॉर्टेंट डेज के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, बट कम चांस है यहाँ पूछे जाएंगे, एसएससी उतना ध्यान नहीं देता है, बट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हेडक्वार्टर पहले पूछा जाता था, तो इसे आप देख भी सकते हैं या नहीं भी देख सकते हैं, उतना फिलहाल इंपॉर्टेंट नहीं है, पर देख लेना चाहिए। एक एक नंबर आपको मिल जाएगा, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है ना उनके हेडक्वार्टर आप देख लीजिएगा, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उसके बाद स्पोर्ट्स दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, तो स्पोर्ट्स का करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा जाएगा, और लॉन टेनिस से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, क्रिकेट से भी पूछा जा सकता है, बट लॉन टेनिस हो गया और जो अदर स्पोर्ट्स है उनसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो दो नंबर मान के चलिए कि स्पोर्ट्स से पूछे जा सकते हैं। नेशनल इवेंट हो गया, नेशनल इवेंट मतलब राष्ट्रीय जो घटनाक्रम होते हैं ना उनमें से कम से कम एक दो नंबर के क्वेश्चन, जैसे शिक्षा नीति हो गया या कुछ भी इवेंट हुआ, नेशनल इवेंट हुआ, तो उससे एक नंबर तो बनता ही बनता है। इंटरनेशनल इवेंट से भी एक नंबर के क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पच्चीस नंबर के क्वेश्चन बनेंगे टोटल, और मैंने बता दिया कि कौन कौन सा टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर से मैं बता दूं, हिस्ट्री दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आर्ट कल्चर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंडियन पॉलिटिक्स भी इंपॉर्टेंट है, उसके बाद इकोनॉमिक्स देख रहे हैं, इकोनॉमिक्स भी इंपॉर्टेंट है। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अभी वो मैं बता रहा हूँ। कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, केमिस्ट्री से क्वेश्चन दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फिजिक्स से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसके बाद साइंस और टेक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, अवार्ड और ऑनर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो नेशनल इवेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर इतना आप करते हैं तो निश्चित रूप से इन सब टॉपिक से आपका 20 नंबर तो पक्का बनने वाला है। तो इन सब टॉपिक को आप लोग अच्छे से देख लीजिए क्योंकि इन्हीं से क्वेश्चन बनने वाले हैं, ठीक है ना। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल पे को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और किसी अदर टॉपिक पे, किसी अन्य टॉपिक पर अगर आप लोग को वीडियो चाहिए होगा तो मुझे कमेंट करके आप लोग बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द आप लोग को वीडियो प्रोवाइड करवा दूं और सब टॉपिक पर भी, ठीक है ना। तो चलिए, आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहा। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.